Hi friends, welcome to GRS Technical. आज मैं जो कहानी सुनाने वाला हूँ वो मिर्जापुर को टक्कर देने वाला है। ये है दानापुर के कालीन भैया की कहानी। बाहुबली RITLAL don don don, जिसके नाम से ही थर्रा जाता है पटना की धरती। आज इन्हीं का कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूँ। जिसकी हत्या का आरोप है इन पर, उसी की पत्नी के खिलाफ इन्होंने चुनावी मैदान पर rjd के तरफ से पर्चा भर दिया है। आइए पूरी कहानी को जानते हैं। गरीबों के दुख दर्द और अमीरों के सिर दर्द। तारीख थी 30 अप्रैल 2003 की। बिहार के खगौल शहर में भाजपा नेता सत्यनारायण जा रहे थे, तभी कुछ लोगों ने उन पर ताबड़तोड़ गोलियां चला दी। इस हत्या का आरोप जिन पर लगा, आज वो राजद के टिकट पर danapur से चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ लोग आते तो अपनी मर्जी से हैं, लेकिन जाते हैं यादव जी के मर्जी से। वो जिसके खिलाफ लड़ रहे हैं वो सती पत्नी आशा देवी हैं, जो यहाँ से पिछले 4 चुनावों से लगातार जीत रही हैं और भाजपा की उम्मीदवार हैं। अब जब इतनी बात हो चुकी है तो आइए जानते हैं इनके विस्तृत कैरियर को, कैसा रहा इनका राजनीतिक कैरियर, कैसे जुड़े ये rjd से, कैसे बने rjd के महासचिव, उसके बाद निर्दलीय बने MLC और अब एमएलए के राह पर हैं, बस कुछ ही दिनों में बन सकते हैं। RITLAL के लिए बाहुबली शब्द ही बहुत छोटा है। उन्होंने अनेकों कांड किए हैं, दोषी भी पाए गए हैं, निर्दोष भी पाए गए हैं। डॉन कहकर बुलाया जाता है इन्हें danapur के क्षेत्रों में। RITLAL के ऊपर हत्या, हत्या की कोशिश और रंगदारी जैसी लगभग 2 दर्जन केस है। रेलवे ठेकेदार बने, जो भी उनके खिलाफ आया उसे मार दिया। RITLAL का जन्म पटना के कोथवा गांव में हुआ। पटना के danapur इलाके में ईस्ट सेंट्रल रेलवे का डिविजनल हेडक्वार्टर भी है। कहा जाता है कि danapur डिवीजन से जितने भी रेलवे टेंडर निकलते थे वो RITLAL के पास ही जाते थे। लोग कहते हैं कि जिसने भी उनके खिलाफ जाने की कोशिश की उसे मार दिया गया। कहा जाता है कि लोग आते हैं जाने के लिए, लेकिन मैं हूँ लोगों को मिटाने। भाजपा नेता सत्यनारायण की हत्या के बाद RITLAL एक बार फिर चर्चा में आए, जब बख्तियारपुर में चलती ट्रेन में 2 रेलवे ठेकेदारों की हत्या कर दी गई। इसका आरोप भी RITLAL पर ही लगा। RITLAL का एक विरोधी था चुन्नू सिंह, इसकी हत्या छठ के दिन छठ घाट पर ही कर दी गई, तब और सुर्खियों में आ गए।
पुलिस नहीं पकड़ सकी, खुद किया इन्होंने सरेंडर। रीतलाल को कभी पुलिस नहीं पकड़ सकी। 2010 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले रीतलाल ने सरेंडर कर दिया, इसलिए क्योंकि वे चुनाव लड़ना चाहते थे। उन्होंने जेल से ही danapur सीट से निर्दलीय पर्चा भरा। उस समय भी उनके खिलाफ आशा देवी ही थी। हालांकि रीतलाल हार गए, जब जेल में ही पुलिस को मारनी पड़ी रेड। आइए जानते हैं वो कांड। सरेंडर करने के बाद जब कोई अपराधी सरेंडर कर देता है तो उसके बाद क्या होता है, ये देखते हैं। जेल में रहने के बाद भी रीतलाल ने रंगदारी मांगना और लोगों को धमकाना नहीं छोड़ा। खबरों की माने तो जेल में ही रहकर रीतलाल ने एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के मालिक से एक करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी थी। इतना ही नहीं, एक डॉक्टर से भी रीतलाल के गुर्गे पचास लाख रुपया रंगदारी मांगे थे। 2015 की अब बात करते हैं, जब वो जेल में थे उस समय एक व्यक्ति ने एफआईआर दर्ज करवाई कि रीतलाल उन्हें रेलवे टेंडर नहीं डालने के लिए धमका रहे हैं और रंगदारी भी मांग रहे हैं। इसके बाद रात चार बजे सैकड़ों पुलिस वाले बेऊर जेल पहुंचे और रेड मारे। इस रेड में रीतलाल के वार्ड में रेलवे टेंडर से जुड़े कागजात मिले, मोबाइल भी मिला था, साथ में एक लोहे का रॉड और दो चाकू भी बरामद हुए थे। आइए जानते हैं इनके पास कितनी संपत्ति है। तो संपत्ति तो अनेकों जगह जमीन, बारह करोड़ से ज़्यादा संपत्ति, दो दर्जन से ज़्यादा केस। ये 2020 का ताज़ा मामला है। अभी जो रिपोर्ट निकल कर आ रहा है उस हिसाब से 2015 में इनके पास संपत्ति काफ़ी कम था, मात्र 1.24 करोड़ ही था। केस करीब करीब बराबर ही थे, क्योंकि राजनीति में जब कोई आता है तो अपराध करना धीरे धीरे कम कर देता है। बात 2014 के लोकसभा चुनाव की है। लालू की बेटी मीसा भारती पाटलिपुत्रा सीट से लड़ रही थी। भाजपा ने उन्हें खिलाफ उनके खिलाफ लालू के ही पुराने साथी राम कृपाल यादव को उतारा था। देश भर में जिन सीटों की चर्चा थी उनमें ये सीट भी थी। रीतलाल भी यहाँ से लड़ने की तैयारी में थे। लालू नहीं चाहते थे कि रीतलाल पाटलिपुत्रा सीट से लड़ें। ऐसा इसलिए क्योंकि रीतलाल के लड़ने से मीसा की मुश्किल और बढ़ती। कहते हैं कि लालू ने रीतलाल को भरोसा दिलाया कि अगर वो पाटलिपुत्रा से नहीं लड़ते हैं तो 2015 के विधानसभा चुनाव में उन्हें या उनकी पत्नी को राजद की तरफ से टिकट दिया जाएगा। रीतलाल ने लालू की बात मान ली।
इसका फायदा भी उन्हें मिला और उन्हें राजद का महासचिव बनाया गया। गरीबों में ये काफ़ी लोकप्रिय हैं। हालांकि उसके बाद भी मीसा यहाँ से जीत नहीं सकी। अगले साल जब विधानसभा चुनाव आए तो रितलाल को राजद से टिकट नहीं मिला। बाद में विधान परिषद से निर्दलीय पर्चा भर दिया और 2016 में वे जीत भी गए। जिस समय रितलाल जीते उस वक्त वह जेल में थे। 10 में सरेंडर किया, 16 में विधान पार्षद बने। उससे पहले राष्ट्रीय महा जो राजद का महासचिव होते हैं वो पद भी इन्होंने संभाला। और अगर जनता की अपार कृपा और सहयोग रहा तो 2020 में ये danapur से एमएलए भी बन सकते हैं। तो कल चुनाव है, जितने भी लोग इनके सहयोगी हैं, इनके कार्यों से खुश हैं और इन्हें जिताना चाहते हैं तो ज़रूर वोटिंग करिए और जिताइए। हालांकि इनमें 2010 में सरेंडर किया, लेकिन जैसे ही ये बाहर आए तो एक और इन पर केस लद गया। ये केस था 30-40 गाड़ी लेके कोरोना काल में ये निकल गए। देश भर में लॉकडाउन था और ये 40 घर 40 गाड़ी के लोगों के साथ रोड पे निकल गए। यह भी एक जमानत पर निकलते ही दर्ज हो गया था केस। तो निराश और हताश नहीं होना है। हर अपराधी भी अच्छे छवि का बनना चाहता है, हर संभव प्रयास करता है हर कोई कि वो अपराध न अपनाए, लेकिन गलती बस हो जाता है। तो अगर जनता का जो मिजाज है वो अगर लालटेन में तेल डालना है तो आप देख लीजिए। और इनका राजनीतिक कैरियर और सफ़र मैंने बताया, अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट करिए। इनके जितने भी चाहने वाले हैं, कल उनका अग्नि परीक्षा है, इनको जिताना है या क्या करना है। ऐसे ये जो आम जन हैं, गरीब, किसान, मजदूर, उनका ये बात अच्छे से रख सकते हैं सदन में, तो आप देख लीजिए।